आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे WURTZ रिएक्शन के बारे में। One of the important reaction और फेमस रिएक्शन है, और इस रिएक्शन की शुरुआत होती है जहां से हमने लास्ट क्लास को एंड किया था। यस, लास्ट क्लास में हमने जो टॉपिक डिस्कस किया था प्रिपरेशन ऑफ अल्केन में, हम वहां पे अल्काइल हैलाइड से अल्केन की प्रिपरेशन कर रहे थे। अगर मैं आपको समझाऊं, फॉर इंस्टेंस जो हमारा अल्काइल हैलाइड था, मान लीजिए ये C H three C L है, इसकी मदद से अगर आपको अल्केन चाहिए तो आप यहाँ पे ऐड कीजिएगा डाईहाइड्रोजन, और उसके बाद जो प्रोडक्ट बन के आएगा वो प्रोडक्ट बनेगा हमारा अल्केन, यानी कि C H three C H three, कुछ इस प्रकार से हमारा अल्केन बनेगा। अच्छा, इस केस में तो सिंगल ही है, तो यहाँ पे बनेगा सी एच फोर, राइट। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं सी एच फोर, और साथ में हमारा एच सी एल जो है वो रिलीज हो रहा था। वेल, ये फंडामेंटल आपको ध्यान रखते हुए आज का WURTZ रिएक्शन कवर अप करेंगे। तो चलिए समझते हैं WURTZ रिएक्शन होता क्या है। सबसे पहले यहां पे पढ़ेंगे alkyl halides on treatment with sodium metal in dry ether solutions gives higher alkanes. अगर आपको बड़े लेवल का अल्केन चाहिए ना, मतलब छोटे तक तो चल जाएगा, मीथेन इथेन ये सारे तो चल जाएंगे, लेकिन बड़े लेवल पे चाहिए, जैसे नोनेन चाहिए, डेकेन चाहिए, अगर इससे भी बड़े लेवल पे अगर आपको अल्केन्स चाहिए तो आपके लिए वो रिएक्शंस कारगर नहीं है। कौन से? अनसैचुरेटेड वाले से भी और अल्काइल हैलाइड के सिंपल रिएक्शंस कारगर नहीं है वहां पे। जैसे आप डिहाइड्रेशन कर रहे थे उनसे आपको बड़े लेवल के अल्केन्स नहीं मिलेंगे, तो आपको यहाँ पे WURTZ रिएक्शन करना ही पड़ेगा। होता क्या है, जैसा डेफिनेशन में बोला गया है कि आप अल्काइल हैलाइड की ट्रीटमेंट कराते हो सोडियम मेटल से। आप यहाँ पे देखो सोडियम मेटल से हम अल्काइल हैलाइड की ट्रीटमेंट करा रहे हैं। अच्छा, ड्राई ईथर के प्रेजेंस में। अब ड्राई ईथर क्या होता है, पहली बात तो ईथर क्या होता है ये सारे आपको क्लास ट्वेल्थ में पढ़ने हैं, इतना समझ लो ईथर एक ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब कुछ बच्चे इस पे कंफ्यूज होंगे, ध्यान से देखो, ये भी आपका ना अल्काइल हैलाइड ही है, ठीक है। यहाँ पे एक अल्काइल हैलाइड ब्रोमीन वाला, यहाँ पे अल्काइल हैलाइड ये भी ब्रोमीन वाला, बस इन्होंने आगे पीछे करके लिख दिया ताकि रिएक्शन जो है वो बहुत ईजी हो जाए, वरना इसको आप चाहते तो two times C H three B R भी लिख सकते थे। आई अगेन रिपीट, इसको आप चाहते two times C H three B R लिख सकते थे, एक ही बात है। होगा क्या, अगर मैं आपको यहां से समझाऊं अच्छे से, यहीं पे मैं बता देता हूं आपको, let me take another colour, fine. तो ये जो, ये जो पोर्शन है ना, ये बाहर की ओर रिलीज हो जाएगा, ये सारे निकल जाएंगे। अब आप नोटिस करो, जब ये बाहर निकल गए तो यहाँ से बी आर, यहाँ से बी आर और यहाँ से टू टाइम्स एन ए, तो ये जाएगा टू एन ए बी आर। यहाँ पे क्या बच गया, सी एच थ्री, और यहाँ पे क्या बच गया, सी एच थ्री, ये दोनों अटैच हो जाएंगे, बन गए इथेन। अब बड़े लेवल के चाहिए ना, तो इसी प्रकार से रिएक्शन होता है, बस वहां पे नंबर ऑफ टाइम्स जो अल्काइल हैलाइड है वो इंक्रीज करते जाओ, तो आपके जो अल्केन्स है उनकी भी क्वांटिटी इंक्रीज करती जाएगी in terms of carbon atom, right. तो ये था आपका WURTZ reaction. This reaction is known as WURTZ reaction and used for the preparation of higher alkane. I again repeat, for the preparation of higher alkanes containing even number of carbon atom. और एक और कंडीशन है यहाँ पे, कार्बन एटम जो है वो इवन होना चाहिए। यू कांट प्रिपेयर थ्री फाइव, आप देख सकते हो ना कैसे प्रिपेयर करोगे, दो के जोड़े आपस में अटैच होंगे या चार होंगे या छह होंगे। तो WURTZ रिएक्शन की दो खास बात थी, हायर अल्केन्स देता है और इवन नंबर के कार्बन एटम्स होने चाहिए।
ठीक है, ये चीज आपको समझ आ गया। अब यहाँ पे नोटिस करो एक और पॉपुलर एग्जांपल उस रिएक्शन के अंदर ही, यहाँ पे दो कार्बन एटम है, यहाँ पे दो कार्बन एटम है, मतलब दो वाले अल्काइल हैलाइड्स है, यहाँ भी दो वाले, तो टोटल चार वाले बन गए, तो फिर यहाँ पे ब्यूटेन बन के आएगा, राइट। तो ये चीज आप समझ गए। इस प्रकार से हम WURTZ रिएक्शन को करते हैं। नेक्स्ट है आपका फ्रॉम कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या कार्बोक्सिलिक एसिड से क्या करने वाले हो, वही अल्केन प्रिपेयर करेंगे। अब तक तीन पढ़ लिया, पहला क्या पढ़ा आपने, अगर मैं यहाँ पे लिख के दिखाऊं आपको, सबसे पहला आपने पढ़ा अनसैचुरेटेड से, सैचुरेटेड। दूसरा आपने पढ़ा अल्काइल, अल्काइल हैलाइड से, ठीक है, और अल्काइल हैलाइड में भी आपने एक WURTZ रिएक्शन पढ़ा जहां पे हायर अल्केन्स को आप प्रिपेयर कर रहे थे। अब आप तीसरा पढ़ोगे फ्रॉम कार्बोक्सिलिक एसिड से, राइट। तो ये सब अल्केन की ही प्रिपरेशन के लिए, तो मैं इसे इरेज कर देता हूं और आपको यहाँ पे अब समझाता हूं। देखो यहाँ पे क्या बोला हुआ है, एक तो सबसे पहले कार्बोक्सिलिक एसिड जो होता है वो फंक्शनल ग्रुप का सबसे बड़ा मेंबर होता है, राइट, उसकी प्रायोरिटी हमेशा ज्यादा होती है, तो जाहिर सी बात है वो किसी भी रिएक्शन को बहुत अच्छे से करा सकता होगा। चलिए इसको समझते हैं। Sodium salt of carboxylic acid, direct add मत करना, उस कार्बोक्सिलिक एसिड में सोडियम सॉल्ट होना चाहिए, ठीक है। अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे तो आप यहाँ पे देखो, जैसे ये कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर सोडियम सॉल्ट है यहाँ पे, राइट, ओके। आगे बढ़ते हैं। Sodium salt of carboxylic acid on heating with soda lime gives alkanes containing one carbon atom less than the carboxylic acid. यानी कि अगर आप इस कार्बोक्सिलिक एसिड का रिएक्शंस करते हो NaOH से, ठीक है, किसी भी बेस के साथ आप इसका रिएक्शन करते हो, राइट, ध्यान रहे कि जो भी हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड है उसमें सोडियम एटम जरूर होना चाहिए। इस कार्बोक्सिलिक एसिड का रिएक्शन कर दिया किसी बेस के साथ, तो जो आपको अल्केन मिल के आएगा ना, वो अल्केन में, उस अल्केन में सिर्फ एक कम कार्बन एटम होगा। फिर से सुनो, एक कम कार्बन एटम होगा। मान लो कि जो आपका कार्बोक्सिलिक एसिड है उसमें 10 कार्बन एटम है, राइट, उसमें 10 कार्बन एटम है, तो जो आपको अल्केन मिलेगा उसमें 9 कार्बन एटम होंगे, ठीक है। अब इस रिएक्शन को समझते हैं कि किस प्रकार से होगा। सबसे पहले तो इसको समझ लो, तो इस प्रोसेस को कहा क्या जाता है। This process of elimination of carbon dioxide from carboxylic acid is known as de decarboxylation, ठीक है यार, इसको प्रोनाउंस कर लेना, ठीक है। अब यार इस चीज को समझो एक बार, यहां पे होगा क्या, प्रॉपरली होगा क्या, आप नोटिस करोगे तो यहां पे एक आयंस ऐड हुआ है, ठीक है, यानी कि कटायन ऐड है इस टेल, इस लॉन्गेस्ट टेल के आगे, राइट, और आपने यहाँ पे बेस ऐड कर दिया। अब सीन ये है कि जब आप इस बेस को ऐड करोगे तो ये जो Na है ना, ये आपस में पहली बात तो कंबाइन हो जाएंगे और यहां से CO2 रिलीज हो जाएगा, ठीक है, एक और ऑक्सीजन यहां वाला मिलके CO3 बना देगा, तो एक प्रकार से कार्बन डाइऑक्साइड जो बाहर निकल रहा है इस रिएक्शन में, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है NO के साथ बाहर निकल रहा है। अब जो बच जाएगा ना लास्ट में, वो बचेगा आपका अल्केन बचेगा। अब मान लो यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक और एक, दो कार्बन एटम है, ठीक है, एक तो यार CO2 के लिए रिलीज हो गया तो बचा ना एक ही, अब एक बचा तो एक लेस निकलेगा, जैसे मैंने बताया था कि 10 होंगे कार्बो-, कार्बोक्सिलिक में तो 9 वाला ही अल्केन मिलेगा। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। ओके, इसी के ऊपर एक क्वेश्चन दिया हुआ है, आप इस क्वेश्चन को आराम से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद हम लास्ट नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे क्लोब्स इलेक्ट्रोलाइसिस मेथड के बारे में, ये भी कार्बोक्सिलिक एसिड पे ही बेस्ड है।